om Shanti. 05-10-2021। बाबा के आज के महावाक्य। मीठे बच्चे, आत्मा और शरीर जो पतित और काले बन गए हैं, बाबा की याद से इन्हें पावन बनाओ, क्योंकि अब पावन दुनिया में चलना है। आज का प्रश्न है, भगवान किन बच्चों को मिलता है? बाबा ने कौन सा हिसाब बताया है? तो बाबा समझाते हैं, जिन्होंने शुरू से भक्ति की उन्हें ही भगवान मिलता है। बाबा ने ये हिसाब बतलाया है कि सबसे पहले तुम भक्ति करते हो, इसलिए तुम्हें ही पहले पहले भगवान द्वारा ज्ञान मिलता है, जिससे फिर तुम नई दुनिया में राज्य करते हो। बाबा कहते हैं, तुमने आधा कल्प मुझे याद किया है, अब मैं आया हूँ तुम्हें भक्ति का फल देने। गीत है मरना तेरी गली में। om shanti. बच्चों ने गीत सुना, जब कोई मरते हैं तो बाप के पास जन्म लेते हैं। जानते हो हम आत्माएं हैं, वो हो गई शरीर की बात। एक शरीर छोड़ फिर दूसरे बाप के पास जाते हैं। तुमने कितने साकारी बाप किए हैं, असल में हो निराकारी बाप के बच्चे। तुम आत्मा परमपिता परमात्मा के बच्चे हो, रहने वाले भी वहाँ के हो, जिसको निर्वाण धाम या शांति धाम कहा जाता है। बाप भी वहाँ रहते हैं। यहाँ तुम आकर लौकिक बाप के बच्चे बनते हो, तो फिर उस बाप को भूल जाते हो। सतयुग में तुम सुखी बन जाते हो तो उस पारलौकिक बाप को भूल जाते हो, उस बाप का सिमरन नहीं करते हो। दुख में याद करते हो और आत्मा याद करती है। जब लौकिक बाप को याद करती है तो बुद्धि शरीर की तरफ रहती है। उस बाप को याद करेंगे तो कहेंगे ओ बाबा, है दोनों बाप, राइट अक्षर बाप ही है, वो फादर भी है और ये भी फादर है। आत्मा रूहानी बाप को याद करती है तो बुद्धि वहाँ चली जाती है। ये बाप बैठ बच्चों को समझाते हैं, अभी तुम जानते हो बाबा आए हुए हैं, हमको अपना बनाया। बाबा कहते पहले पहले हमने तुमको स्वर्ग में भेजा, तुम बहुत साहूकार थे, फिर 84 जन्म ले ड्रामा प्लान अनुसार अभी तु, तुम दुखी हो पड़े हो। ड्रामा अनुसार ये पुरानी दुनिया खत्म होनी है। तुम्हारी आत्मा और ये शरीर रूपी वस्त्र सतो प्रधान थे, फिर गोल्डन एज से आत्मा सिल्वर एज में आई।
तो शरीर भी सिल्वर में आया, फिर कॉपर एज में आए। अभी तो तुम्हारी आत्मा बिल्कुल ही पतित हो गई है, तो शरीर भी पतित है। जैसे चौदह कैरेट का सोना कोई पसंद नहीं करते हैं, काला पड़ जाता है। तुम भी अभी काले आयरन एज बन गए हो। अब आत्मा और शरीर जो ऐसे काले बन गए हैं तो फिर पवित्र कैसे बने? आत्मा पवित्र बने तो शरीर भी पवित्र मिले। वो कैसे होगा? क्या गंगा स्नान करने से? नहीं, पुकारते ही हैं, हे पतित पावन आओ। ये आत्मा कहती है तो बुद्धि पारलौकिक बाप की तरफ चली जाती है। हे बाबा देखो, बाबा अक्षर ही कितना मीठा है। भारत में ही बाबा बाबा कहते हैं। अभी तुम आत्म अभिमानी बन बाबा के बने हो। बाबा कहते हैं मैंने तुमको स्वर्ग में भेजा था, नया शरीर धारण किया था, अब तुम क्या बन गए हो? ये बातें हमेशा अंदर रहनी चाहिए। बाबा को ही याद करना चाहिए। याद तो सब करते हैं, हे बाबा हम आत्माएं पतित बन गई हैं, अब आओ आकर के हमें पावन बनाओ। ड्रामा में ये भी पार्ट है, तब तो बुलाते हैं ना। ड्रामा प्लान अनुसार आएंगे भी तब जब पुरानी दुनिया से नहीं बनती है, तो ज़रूर संगम पर ही आएंगे। तुम बच्चों को निश्चय है, बिलव्ड मोस्ट बाबा है। कहते भी हैं स्वीट स्वीटेस्ट। अब स्वीट कौन है? लौकिक संबंध में पहले फादर हैं जो जन्म देते हैं, फिर है टीचर। टीचर से पढ़कर तुम मर्तबा पाते हो। Knowledge is source of income कहा जाता है। ज्ञान है नॉलेज और योग है याद। तो बेहद का किसी को पता नहीं। चित्रों में क्लियर दिखाया भी है, ब्रह्मा द्वारा स्थापना शिव बाबा कराते हैं। श्री कृष्ण कैसे राजयोग सिखाएंगे? राजयोग सिखलाते ही हैं सतयुग के लिए, तो ज़रूर संगम पर बाबा ने सिखाया होगा। सतयुग की स्थापना करने वाला है बाबा, ब्रह्मा द्वारा कराते हैं। करण करावन हार है ना। वो लोग तो त्रिमूर्ति ब्रह्मा कह देते हैं, परंतु ऊंचे से ऊंच शिव है ना, वो साकार है और वो निराकार है। सृष्टि भी यही है, इस सृष्टि का ही चक्र फिरता है, रिपीट होता रहता है। सूक्ष्म वतन की सृष्टि का चक्र नहीं कहा जाता। वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी रिपीट होती है। गाते भी हैं सतयुग, त्रेता, द्वापर और कलयुग। बीच में ज़रूर संगम युग भी चाहिए, नहीं तो कलयुग को सतयुग कौन बनाए?
नरकवासियों को स्वर्गवासी बनाने बाप संगम पर ही आते हैं। जितनी पुरानी दुनिया उतना दुखी जास्ती। आत्मा जितना तमो प्रधान बनती जाती है उतना दुखी होती है। देवताएं तो है सतो प्रधान, ये तो highest authority god fatherly government है। साथ में धर्मराज भी है। बाप कहते हैं तुम शिवालय में रहने वाले थे, अब है वैशाल्य। तुम पावन थे, अब पतित बने हो। तो कहते हो हम तो पापी हैं। आत्मा कहती है मुझ निर्गुण हारे में कोई गुण नहीं। कोई भी देवता के मंदिर में जाएंगे तो उनके आगे ऐसे कहेंगे, कहना चाहिए बाप के आगे, उसको छोड़ ब्रदर को लगते हैं। ये देवताएं ब्रदर्स ठहरे ना, ब्रदर्स से तो कुछ मिलना नहीं है। भाइयों की पूजा करते करते नीचे गिरते आए हैं। अब तुम बच्चे जानते हो बाबा आए हुए हैं, उनसे हमको वर्षा मिलता है। बाकी मनुष्य तो बाप को जानते ही नहीं, सर्वव्यापी कह देते हैं। कोई फिर कहते हैं अखंड ज्योति तत्व है, और कोई कहते वो तो नाम रूप से न्यारा है। अरे तुम कहते हो अखंड ज्योति स्वरूप है, फिर नाम रूप से न्यारा कैसे कहते हो? बाप को ना जानने के कारण पतित बन पड़े हैं। तमो प्रधान भी बनना ही है। फिर जब बाप आए तब सबको पावन बनाए। आत्माएं निराकारी दुनिया में सब बाप के साथ रहती हैं। फिर यहाँ आकर सतो रजो तमो का पाठ बजाती हैं। आत्मा ही बाप को याद करती है। बाप आते भी हैं, कहते हैं ब्रह्मा तन का आधार लेता हूँ। ये है भाग्यशाली रथ। बगैर आत्मा रथ थोड़े होती है। कहते हैं भागीरथ ने गंगा लाई। अब ये बात तो हो नहीं सकती, परंतु कुछ भी समझते नहीं कि हम कहते क्या हैं। अभी तुम बच्चों को समझाया है, ये है ज्ञान वर्षा। इससे क्या होता है? पतित से पावन बनते हैं। गंगा जमुना तो सतयुग में भी होती है। कहते हैं श्री कृष्ण जमुना के कंठे पर खेल पाल करते हैं। ऐसी कोई बातें हैं नहीं। वो तो सतयुग के प्रिंस है, उसकी बहुत संभाल से पालना होती है, क्योंकि फूल है ना। फूल कितने अच्छे सुंदर होते हैं। फूल से सभी आकर खुशबू लेते हैं, कांटों से थोड़े ही खुशबू लेंगे। अभी तो है ही कांटों की दुनिया।
जंगल को बाप आकर गार्डन ऑफ फ्लावर बनाते हैं, इसलिए उनका नाम बबुलनाथ भी रख दिया है। कांटों से फूल बनाते हैं, इसलिए महिमा गाते हैं, कांटों को फूल बनाने वाला बाबा। अब तुम बच्चों का बाप से कितना लव होना चाहिए। अभी तुम जानते हो हम बेहद के बाप के बने हैं। अभी तुम्हारा संबंध उनसे भी है तो लौकिक से भी है। पारलौकिक बाप को याद करने से तुम पावन बनेंगे। आत्मा जानती है वो हमारा लौकिक बाप और ये पारलौकिक बाप है। भक्ति मार्ग में भी आत्मा जानती है वो हमारा लौकिक बाप और ये है गॉड फादर। अविनाशी बाप को याद करते हैं। वो बाप कब आकर हेवन स्थापन करते हैं ये किसी को भी पता नहीं है। बाप आते ही हैं पतितों को पावन बनाने, तो जरूर संगम पर आएंगे। शास्त्रों में तो कल्प की आयु लाखों वर्ष लिखकर मनुष्यों को बिल्कुल घोर अंधियारे में डाल दिया है। कहते हैं जो बहुत भक्ति करते हैं उन्हें भगवान मिलता है, तो सबसे जास्ती भक्ति करने वाले को ज़रूर पहले मिलना चाहिए। बाबा ने हिसाब भी बतलाया है, सबसे पहले भक्ति तुम करते हो, तुमको ही पहले पहले भगवान द्वारा ज्ञान मिलना चाहिए, जो फिर तुम ही नई दुनिया में राज्य करो। बेहद का बाप तुम बच्चों को ज्ञान दे रहे हैं, इसमें तकलीफ की कोई बात नहीं। बाप कहते तुमने आधा कल्प याद किया है, सुख में तो कोई याद करते ही नहीं। अंत में जब दुखी हो जाते हैं तब हम आकर के सुखी बनाते हैं। अभी तुम बहुत बड़े आदमी बनते हो। चीफ मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर आदि के बंगले कितने फर्स्ट क्लास होते हैं। सारा फर्नीचर ऐसा फर्स्ट क्लास होगा। तुम तो कितने बड़े आदमी बनते हो। दैवी गुण वाले देवता स्वर्ग के मालिक बनते हो। वहाँ तुम्हारे लिए महल भी हीरो जवाहरातों के होंगे। वहाँ तुम्हारा फर्नीचर सोने जड़ित का फर्स्ट क्लास होगा। ये है रुद्र ज्ञान यज्ञ। शिव को रुद्र भी कहते हैं। जब भक्ति पूरी होती है तो भगवान रुद्र यज्ञ रचते हैं। सतयुग में यज्ञ अथवा भक्ति की बात ही नहीं है। इस समय ही बाप ये अविनाशी रुद्र ज्ञान रचते हैं, जिसका फिर बाद में गायन चलता है। भक्ति तो सदैव नहीं चलती रहेगी। भक्ति और ज्ञान, भक्ति है रात, ज्ञान है दिन। बाप आकर दिन बनाते हैं, तो बच्चों का भी बाप के साथ कितना लव होना चाहिए।
बाप हमको विश्व का मालिक बनाते हैं। मोस्ट बिलव्ड बाबा है ना, उनसे ज़्यादा प्यारी वस्तु कोई हो नहीं सकती। आधा कल्प से याद करते आए हैं, बाबा आकर हमारे दुख हरो। अब बाबा आए हैं, समझाते हैं बच्चे तुम्हें अपने गृहस्थ व्यवहार में रहना ही है। यहाँ बाबा के पास कहाँ तक बैठेंगे? साथ में तो परमधाम में ही रह सकते हैं, यहाँ तो नहीं रह सकते। यहाँ तो नॉलेज पढ़ने की है, नॉलेज पढ़ने वाले थोड़े होते हैं। लाउड स्पीकर पर पढ़ा कभी पढ़ाई होती है क्या? टीचर सवाल कैसे पूछेंगे? लाउड स्पीकर पर रिस्पॉन्स कैसे दे सकेंगे? इसलिए थोड़े थोड़े स्टूडेंट को पढ़ाते हैं। कॉलेज तो बहुत होते हैं, फिर सबके इम्तहान होते हैं, रिजल्ट निकलते हैं। यहाँ तो एक बाप ही पढ़ाते हैं। ये भी समझाना चाहिए कि दो बाप हैं, लौकिक और पारलौकिक। दुख में सिमरण उस पारलौकिक बाप का करते हैं। अब वो बाप आए हुए हैं, महाभारत लड़ाई भी सामने खड़ी है। वो समझते हैं महाभारत लड़ाई में श्री कृष्ण जी आए, ये तो हो ना सके, बेचारे मुझे हुए हैं। फिर भी श्री कृष्ण जी श्री कृष्ण जी करते रहते हैं। अब मोस्ट बिलव्ड शिव भी है तो श्री कृष्ण जी भी हैं, परंतु वो है निराकार और वो है साकार। निराकार बाप सभी आत्माओं के बाप हैं, है दोनों मोस्ट बिलव्ड। श्री कृष्ण भी विश्व के मालिक है ना। अभी तुम जज कर सकते हो कि जास्ती प्यारा कौन है। शिव बाबा ही ऐसा लायक बनाते हैं ना। श्री कृष्ण जी क्या करते हैं? बाप ही तो उनको ऐसा बनाते हैं ना। तो गायन भी है, जास्ती उस बाप का होना चाहिए ना। तो बाबा ने समझाया, तुम सब पार्वतियां हो, ये शिव अमरनाथ तुमको अमर कथा सुना रहे हैं। तुम ही सब अर्जुन हो, तुम ही सब द्रौपदियां हो। इस विशेष दुनिया को रावण राज्य कहा जाता है। वो है वाइसलेस वर्ल्ड, विकार की बात नहीं। निराकार बाप विकारी दुनिया रचेंगे क्या? विकार में ही दुख है। सन्यासियों का है ही हठ योग, निर्वृत्ति मार्ग। कर्म संन्यास तो कभी होता ही नहीं। वो तो तब हो जब आत्मा शरीर से अलग हो जाए। गर्भ जेल में फिर कर्मों का हिसाब शुरू हो जाता है। बाकी कर्म संन्यास कहना रॉन्ग है। हठ योग आदि बहुत सीखते हैं, गुफाओं में जाकर बैठते हैं, आग से भी चले जाते हैं, रिद्धि सिद्धि भी बहुत है, जादूगरी से बहुत चीज़ें भी निकालते हैं। भगवान को भी जादूगर, रत्नागर, सौदागर कहते हैं, लेकिन उनसे कोई को गति सदगति तो नहीं मिल सकती।
वो तो एक ही सच्चा सतगुरु आकर सबकी गति सदगति करते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को दिल व जान सिक व प्रेम से नमस्ते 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 जी। गुड मॉर्निंग बाबा, शुक्रिया बाबा, वाह मेरा भाग्य, वाह मेरे भाग्य विधाता बाप। धारणा के लिए मुख्य सार। कांटों से फूल बनाने वाला मोस्ट बिलव्ड एक बाप है, उसे बहुत लव से याद करना है। खुशबूदार पावन फूल बन सबको सुख देना है। ये नॉलेज सोर्स ऑफ इनकम है, इससे 21 जन्म के लिए तुम बहुत बड़े आदमी बनते हो, इसलिए इसे अच्छी रीति पढ़ना है और बढ़ाना है। आत्म अभिमानी बनना है। आज का वरदान है बाप दादा को अपना साथी समझकर डबल फोर्स से कार्य करने वाले सहज योगी भव। कोई भी कार्य करते बाप दादा को अपना साथी बना लो तो डबल फोर्स से कार्य होगा और स्मृति भी बहुत सहज रहेगी, क्योंकि जो सदा साथ रहता है उसकी याद स्वतः बनी रहती है। तो ऐसे साथी रहने से या बुद्धि द्वारा निरंतर सत का संग करने से सहज योगी बन जाएंगे और पावरफुल संग होने के कारण हर कर्तव्य में आपका डबल फोर्स रहेगा, जिससे हर कार्य में सफलता की अनुभूति होगी। आज का स्लोगन है, महारथी वो है जो कभी माया के प्रभाव में परवश ना हो। ओम शांति।